है गाइज मैं हूँ अतूल और आज की इस वीडियो में आपसे बात करने वाला हूँ ट्रांस्मिशन लाइन, डिस्टिबिशन लाइन या फिर सब डिस्टिबिशन लाइन इसमें जो Conductors use होते हैं, उस Conductors में फेज लाइन जो है एक जगा से दूसरे जगा ट्रांस्मिट किया जाता है तो उस फेज लाइन पे पंक्छी आके बैठते हैं यानि कि जो buds बैठे होते हैं उसे जो है current क्यों नहीं लगता है, तो आज मैं आपको तो जिस तरीके से आपको समझाऊंगा और जिस तरह से आपको मैं बताऊंगा कि इंटर्वियोर के शामने आप इस चीज को रिप्रेजेंट करेंगे तो आपका इंप्रेशन जो है बहुत अच्छा रहने वाला है तो प्लीज गैस वीडियो को सुरू से अंतक देखिए और इस वीडियो से रिलेटेट कोई प्लीज अगा डाउट हो या फिर आपका कोई सुझाब हो तो प्लीज कमेंट सिक्षर में कमेंट करना ना भूले मैं जितना हो सके उतना स्वाट मैं आपको बताने ही कुईस करूँगा ताकि आप बहुत आसान तरीके से इस चीज को समझ चाए सपोस मान लीजिए कि आपको एक सिंगल फेज मोटर को रन करवाना है तो आपको इसमें क्या-क्या रिकॉर्वेंट पड़ेगा समोटर को रन करवाने के लिए एक फेज लाइन ऊपसी फेजरला देदी दिया तो भी चलेगा तो जब तक आप आप फेज और नूटर ले खेंगे यानि कि जब हम फेज और नूट्रल दे रहें तो क्या हो रहा है भोल्टेज और करेंट जो एक साथ फ्लो करन होना स्टार् ओर हो रहा है और हमारा मोटर जो है आगे रन हो रहा है यह आपको यह लॉजिक जो है पंचिहों में या फिर human body पे जो है आप लगा सकते हैं ये जो पंची हमारे transmission line distribution या फिर sub distribution line यानि कि आपके घरों के अगल बगल जो पोल्स में जो conductors होते हैं उसमें जो पंची बैठे होते हैं उन्हें जो है कभी sock नहीं लगता है क्योंकि वो जो पंची जिस conductor पे बैठे हैं वो जो एक सिफ फेज लाइन है अगर किसी भी कारण अगर उसे neutral मिलता है अभी जो है वो पंची को जो है सौक लगेगा बरना वो पंची को जो है सौक कभी लगने वारा नहीं है इस बात को आपको ध्यान में रखना है तो इंटर्विवर अगर आपसे पूछता है कि क्यों पंची को जो है सौक नहीं लगता है तो आपको बताना है कि किसी भी human body या फिर कोई भी animals को या फिर birds को अगर लगता है तो वह जो है दो reason से लगता है वह एक phase और एक जो है neutral अग जब तक phase और neutral प्रोपर तरीके से उन्हें नहीं मिलेगा तब तक जो है कभी भी पंची हो या फिर human body हो कभी भी उसे जो है सौक नहीं लगेगा आपको याद रखना है कि यह जो हमारा अर्थ है वो भी एक जो है neutral का तरह काम करता है आप अगर अर्थ पे खड़े लगेगा और किसी की फेस्ट लाइन को अगर आप डच करेंगे तो भी जो है आपको लगेगा ऐसे में जो है बहुत सारे कैसे से हुए हैं जहां पर टेट भी हो जाते हैं तो गाइस मैंने अभी जो भी बाते बताया एही है reason की किसी भी पंची अगर transmission line के conductors पर बैठे होते हैं तो उसे जो है sock क्यों नहीं लगता है तो guys मैं जितना simple highway में हो सका पता नहीं हो इस किया हूँ तो please वीडियो को अपने दोस्तों के साथ share करिये ताकि उन्हें ही पता चल सके कि electrical engineering से related कौन कौन से real fact है तो guys मिलते हैं next video में तब तक अपना ध्यान रखिए